अस्सलामुअलैकुम, welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन मुमताज़। ये चिकन की एक ऐसी रेसिपी है जो बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आप इसको एक बार बनाएंगे तो बार-बार आपका मन करेगा इसको बनाने का और इंशाल्लाह ये आपकी भी फेवरेट डिश बन जाएगी। आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, इसको देखकर आपका भी मन करेगा इसको बनाने का। मैं अपनी रेसिपी आपको शेयर करती हूँ। इसके लिए मैंने लिया है टू से थ्री टेबल स्पून ऑयल। मैं इसके अंदर डाल रही हूँ दो मीडियम साइज़ की प्याज। इसको मैंने स्लाइसेस में कट कर लिया है। अब मैं इसको फ्राई करूँगी तीन से चार मिनट तक, जब तक ये सॉफ्ट नहीं हो जाती। हमें प्याज को ब्राउन नहीं करना है, सिर्फ हमें इसको सॉफ्ट करना है। इसके सॉफ्ट होने तक ही हम प्याज को फ्राई करेंगे। तीन से चार मिनट बाद आप देखेंगे हमारी जो प्याज है वो सॉफ्ट हो चुकी है और अब इसका कलर चेंज होना शुरू हो चुका है। इस पॉइंट तक ही हम इसको फ्राई करेंगे। इसके बाद में मैं इसके अंदर डालूंगी दो मीडियम साइज़ के टमाटर। इसको मैंने रफली काट लिया है और चार पांच इसके अंदर जाएंगी हरी मिर्च। और टमाटर को भी हम चार से पाँच मिनट तक फ्राई करेंगे, जब तक हमारे जो टमाटर हैं वो सॉफ्ट नहीं हो जाते। चार पाँच मिनट बाद आप देखेंगे टमाटर हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। और जैसे ही ये ठंडा होगा इसको हम एक मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। ग्राइंड करने से पहले मैं इसके अंदर डालूंगी बादाम। दस से बारह मैंने बादाम डाले हैं और इसका छिलका उतार लिया है। अब इसको ग्राइंड करेंगे। ग्राइंड करने के बाद आप देख सकते हैं एक स्मूथ सा पेस्ट बनकर तैयार है। अब हम ग्रेवी की तरफ चलते हैं। एक पैन में मैंने वन स्पून ऑयल लिया है। मैं इसके अंदर कुछ गरम मसाले डालूंगी। हाफ टेबल स्पून ज़ीरा, हाफ टेबल स्पून काली मिर्च, चार पाँच लौंग और एक बादियान का फूल। जैसे ही ये सौटे होंगे, ये ऐसे ही हमारा ज़ीरा क्रैकर होगा उस पॉइंट पर अब हम इसके अंदर डाल देंगे चिकन। मैंने लिया है पाँच सौ ग्राम चिकन, आधा किलो चिकन है ये। इसके अंदर जाएगा वन टेबल स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट और इसके साथ में हम तीन से चार मिनट तक भूनेंगे ताकि जो अदरक लहसुन के पेस्ट की स्मेल है वो निकल जाए और हमारे चिकन का कलर जो है वो चेंज हो जाए। तब तक हम इसको भूनेंगे। तीन चार मिनट बाद आप देख सकते हैं हमारे चिकन का कलर चेंज हो चुका है। अब इसके अंदर जाएंगे कुछ मसाले। टू टेबल स्पून धनिया पाउडर, वन टेबल स्पून काली मिर्च पाउडर और हाफ टेबल स्पून गरम मसाला, हाफ टेबल स्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर और वन टेबल स्पून नमक। इन सारे मसालों को डालने के बाद में अब हम इसको मिक्स कर लेंगे चिकन के साथ। और इसको मिक्स करने के बाद में अब हम इसके अंदर डालेंगे सौ ग्राम दही। दही डालने के बाद में हम फिर से इसको मिक्स कर लेंगे चिकन के साथ में। और जैसे ही हमारे चिकन में दही मिक्स हो जाएगा, अब हम इसके अंदर डाल देंगे प्याज, टमाटर और हरी मिर्च और बादाम का पेस्ट जो हमने बनाकर तैयार करा था। इस पॉइंट पर हम चिकन के अंदर उसको डाल देंगे। अब पेस्ट को डालने के बाद में अब हम चिकन के अंदर इसको मिक्स करेंगे और बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो सारी चीज़ें हैं वो ग्रेवी में अच्छे से मिक्स हो जाएं। अब आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से मिक्स हो चुका है सारी ही चीज़ें। और अभी हमने इसके अंदर बिल्कुल भी पानी नहीं डाला है और हम इसके अंदर पानी नहीं डालेंगे। अब इसको कवर करके हम पकाएंगे बारह से पंद्रह मिनट तक लो फ्लेम पर और बीच-बीच में एक दो बार चलाते रहेंगे ताकि हमारी जो ग्रेवी है वो नीचे लगे नहीं। और बारह से पंद्रह मिनट बाद अब हम इसको खोल कर देखेंगे। अब आप देख सकते हैं इसकी सरफेस पर ऑयल आ चुका है और ग्रेवी जो है हमारी काफ़ी अच्छे से पक चुकी है और जो चिकन है हमारा वो भी जल्दी ही गल जाता है। बारह से पंद्रह मिनट में चिकन हमारा बहुत अच्छे से गल चुका है। इसके अंदर हम डालेंगे वन टेबल स्पून कसूरी मेथी। अब हमारा चिकन मुमताज़ बनकर तैयार है। अब ऊपर से हम इसके ऊपर लगाएंगे एक तड़का। तड़के से चिकन के अंदर बहुत अच्छा टेस्ट आता है, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अब हम चलते हैं तड़के की तरफ। इसके लिए मैं लूँगी एक पैन। पैन के अंदर मैंने डाला है टू टेबल स्पून देसी घी। घी को डालने के बाद में अब हम घी को मेल्ट कर लेंगे और जैसे ही हमारा घी मेल्ट होगा अब हम इसके अंदर डाल देंगे टू टेबल स्पून बटर और बटर को मेल्ट कर लेंगे। बटर को मेल्ट करते ही अब हम इसके अंदर डाल देंगे दो लाल मिर्च सूखी हुई और अब इसके अंदर जाएगा हरा धनिया थोड़ा सा। और इन सारी चीज़ों को हम एक मिनट तक फ्राई करेंगे ताकि जो सबका फ्लेवर है वो तड़के के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए। और अब आप देख सकते हैं तड़का हमारा तैयार है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और तड़के को चिकन मुमताज़ के ऊपर डालेंगे। तड़का डालने से चिकन का टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है। और अब आप देख सकते हैं हमारा चिकन मुमताज़ बनकर तैयार है। आप इसको नान से खाएं या रुमाली रोटी से खाएं, जिस चीज़ से भी आपको पसंद हो उससे लें। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। आप अपने मेहमानों को इसको खिलाएंगे तो उन्हें भी इंशाल्लाह पसंद आएगा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। देखने के लिए थैंक यू.